हमाई जो फर्स एक्सेस है वो है बाबल शोल्डर प्रैसिस इसके हम चार सेट लेंगे हर सेट के अदर अपना वेट इंक्रीज करेंगे और हर सेट के अदर हम रैपिटेशन 12 रखेंगे 12 से नीचे रख सकते हूं कोई दिक्कत नहीं है और यह एक्सेसाइज हम बिहाइंट दर नेक परफॉर्म करेंगे अब आते हमारे सेकंड एक्सेसाइस पर फ्रंट रेजिस इसमें आपको अपने अल्बो हलके से बैंड रखने हैं और अपके डंबल सामने की तरफ होने चाहिए और इसको आप अपने शोल्डर लेंड तक ही लेके आना डंबल्स को वेट जितना कम रख सकते हो अच्छी चीज़ है क्योंकि यह इसमें आपको इंजरी के चांसे हो सकते हैं इसके भी हम चार सेट लेंगे और 12-15 रेपिटेशन इसी के साथ में हम एक्सेसाइस परफॉर्म कर अब आते है हमारी थर्ड एक्सेसाइस पर साइड रेज्स केवल पे और आप यह डंबल पर दोनों पर ले सकते हो वड़ केवल पर आपको काफी अच्छा स्ट्रेश मिलता है इसलिए मैं केवल पे ले रहा हूँ वेड आप जितना कम रख सकते हो सबसे अच्छा है क्योंकि ये injury के chances कम हो जाते हैं और आपको काफी अच्छा isolation मिलता है आपके shoulders में अब आते हमारी fourth exercise पे ये exercise आपके shoulder को 3D look देने में काफी health करती है ये exercise आपको एक chair पे lean होना है आगे की तरफ और अपने shoulder से इसको पीछे की तरफ खेंचना है अब आते हमारी fifth exercise पे रियर डेल्स के लिए जो पीछे की तरफ डेल्स होते है उसके लिए तो ये exercise आप cable और dumbbell दोनों पर perform कर सकते हैं इसलिए मैं केबल पर कर रहा हूं इसमें आपको अपने back को जितना हो सके आपके नीचे की तरफ लेके जाना है और आपके shoulder से इसको उपर की तरफ खेंचना है कि मैं लास्ट exercise पर ये आपके traps को ठिक करने में काफी help करती है मोटी करने में काफी help करती है ये exercise आपको बिल्कुल ऐसे ही perform करनी है जैसी screen पर देख रही है तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please वीडियो को like करना में को यहाँ पर subscribe करना और उस notification bell को press करना करना है